दोस्तो अगर आप English Grammar में Adjective और उसके Kinds को बहुत अच्छी तरीके से समझना चाते हैं तो ये वीडियो आप देखते रहें नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है Vicky और मैं आपका अपने YouTube चैनल Vicky की पाटशाला में स्वागत करता हूँ और दोस्तो अगर आप इससे पहले के वीडियो देखना चाते हैं ये पंदरबी वीडियो है 14 वीडियो देखना चाते हैं तो आपको i button पे एक playlist मिलेगी महापे जाकर आप देख सकते हैं चली अब बिना time जाया कि हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम जानते हैं कि आखिर ये adjective क्या होता है, इसकी definition को समझते हैं, तो इसकी यहाँ पर मैंने definition लिख रखिया है, कि adjectives are those words or group of words that are used to describe or qualify a noun or pronoun, they also give us some additional information about the noun, अब इसे हम हिंदी में कैसे बोलेंगे, वो भी मैंने लिख रखा है, कि जो शब्द या शब्दों के समूझ संग्या या सर्वनाम की विशेष्ठा बताती हैं, उन्हें विशेष्ण कहती हैं, ये हमें संग्या के बारे में अत्रित जानकारी भी देते हैं, तो मेरे दोस्तों आपको ये बात याद रखनी है कि adjective ऐसे शब्द या शब्दों के सम्मू को कहती है जो संग्या या सर्वनाम के विशेस्ता बताए पहला काम और दूसरा काम की संग्या के बारे में ये कुछ अतरित जानकारी दे इस definition को समझने के लिए मैंने आपके लिए कुछ example लिये हैं उसको पहले हम देखते हैं तो देखिए पहला example है हमारा राम एक इमानदार व्यक्ति है तो देखिए मैं आपको एक बहुत ही simple सा तरीका बता देता हूँ पहले ही कि कभी भी आपको किसी वाक्य में adjective को ढूंडना है तो आप तीन word लिखें कैसा, कैसी और कैसे इन तीनों से आप एक question पूछें जो भी इसका answer आएगा वो आपका adjective होगा जैसे कि इस sentence में से मुझे विशेशनन को ढूंडना है तो मैं बुलूगा राम एक कैसा व्यक्ति है तो answer आएगा इमानदार तो इमानदार हमारा क्या है विशेशनन इसे हम English में कैसे लिखेंगे राम is an honest person तो राम is an honest person ये जो honest है न ये honest और इमानदार ये दोनों ही हमारे adjective हैं क्यों क्योंकि ये राम या फिर इस person यानि व्यक्ति की विशेशता को बता रहे हैं हम इस चीज को ऐसे भी कह सकते हैं कि राम एक बेमान इंसान है इमानदार एक अच्छाई है बेमान एक बुराई है बर उन दोनों को ही हम क्या कहते हैं qualify करना या describe करना यानि बहुत ही simple सी बात है मेरे दोस्तू कि जो भी शब्द या शब्दों के समू किसी संग्या या सरवनाम की विशेशता बताते हैं भले वो कोई कुण हो भले कोई अगुण हो या फिर किसी संग्या के बारे में कुछ अतरित जानकारी देती हैं उसे हम क्या कहते हैं दोस्तू विशेशनर्ण कहते हैं यानि adjective कहते हैं तो यह जो honest है यह example है किसका qualify का या फिर describe का हम second example लेते हैं वह एक संदर लड़की है लड़की क्या है एक संग्या वो कैसी लड़की है संदर तो देखे कैसी कैसा कैसी इन तीनों शब्दों से आप किसी भी वाक्य में विशेशनर्ण को पतार कर सकते हैं तो देखे वह एक संदर लड़की है यहाँ पर यह जो संदर है ना इस लड़की को क्या कर रहा है describe कर रहा है या फिर इसे qualify कर रहा है हम इसे ऐसे भी कह सकते हैं वह एक बदसूरत लड़की है तो संदर या बदसूरत दोनों ही विशेशता है और विशेशता बताने वाले शब्दों को ही हम क्या कहते हैं adjective कहते हैं इसे हम इंग्लिश में कैसे लिखेंगे आप देखिए she is a beautiful girl तो यह जो beautiful है ना यह जो beautiful है यह क्या है simple सी बात है कि यह adjective है तो कैसा कैसी कैसी को हम इंग्लिश में क्या कहेंगे how how से जो आपको answer बिलेगा वो ही आपका क्या होगा adjective होगा simple सी बात दूसरा example लेती हैं मेरे पास परियाप्त धने अब देखिए पहले दो example में honest और beautiful यह जो दोनों विशेष्णन थे यह संग्या की क्या बता रहे थे विशेष्टा बता रहे थे या फिस सर्वनाम की विशेष्टा बता रहे हैं पर यह तीसरा जो example है यहाँ पे आप देख सकते हो कि धन जिसे हम पैसा यानि मनी कहते हैं जो की क्या एक संग्या है, यहाँ पर यह इसकी कोई विखेस्ता नहीं बता रहा है, उसके बारे में कुछ जानकारी दे रहा है कि मेरे पास परियाप्त धन है, परियाप्त धन, तो यहाँ पर आप देख रहे हो, यह जो परियाप्त है, यह संग्या के बारे में जानकारी दे तो जो भी शब्द संग्या के बारे में जानकारी देते हैं, कुछ अत्रित जानकारी देते हैं, इडिशनल इंफरमेशन देते हैं, उन्हें भी हम क्या कहते हैं मेरे दोस्तों, adjective कहते हैं तो adjective के दो काम होते हैं एक संग्या या सरवनाम की विशेष्था को बताना दूसरा काम जो हमारा संग्या होती है उसके बारे में अतरित जानकारी दे रहा अब इसको हम English में कैसे लिखेंगे आप देख सकते हैं I have enough money तो यह जो enough word है न यह हमारा क्या है सिंपल सी बात है adjective मैं यहां पे enough की जगा पे more लिख सकता हूं little लिख सकता हूं less लिख सकता हूं तो जितने I have some money तो मैं some भी लिख सकता हूं some तो आप यह देखें कि जो भी money के बारे में कुछ जानकारी देए ना तो वो ही शब्द हमारे क्या होंगे विशेष्ण होंगे लड़के हमारी संग्या है देखना हमारी क्रिया है लड़के आप जानते हैं कि संग्या है और यह हमारी समू आचक संग्या है सुरी जाती आचक संग्या है तो यह जो लड़के हैं इसकी संख्या बता रहा है कुन पाच तो यानि लड़कों के बारे में यह क्या देर बता उसकी जानकारी बता रहा है, उसकी मात्रा के बारे में बता रहा है, तो यह जो पाच है, यह क्या हो गया, एक विशेशन नहीं तो हो गया, इसे अगर हम इंग्लिश में लिखेंगे, तो ऐसे लिखेंगे, you saw five boys, तो यह जो five है ना, यह भले इन लड़कों की विशेशता नही बता रहा है, परन्तु दोस्तों, यह उसके बारे में अतरित जानकारी दे रहा है, इस noun के बारे में, तब ही मैंने यह line लिखिया है, और यहां पे भी मैंने यह line लिखिया है, तो adjective के दो ही काम है, या तो विशेशता बताना, या फिस संग्या के बारे में अतरित जानकारी देना. ये मैं बार-बार रिपीट इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको यह चीज समझाए. तो यह जो कई वर्ड आप देख रहे है क्यों कि यह हमारा adjective है , क्यों दोस्टो क्योंकि यह विद्यारतियों के बार ने हम में अत्रित जानकारी दे रहा है जैसे अगर हम इसे इंगलिश में लिखना चाहें तो हम लिखेंगे we have many students we have many students तो आपने यहां पर देखा आपने यहां पर यह देखा कि इमानदार सुन्दर परियाप्त पाच कई यह हमारे हिंदी के विशेश्णन है जबकि इंगलिश के हमारे कौन-कौन से होगे honest, beautiful, enough, five और many तो जो भी शब्द संग्या या सरवनाम की विशेश्णन होते हैं या फिर संग्या के बारे में कुछ अत्रित जानकारी दे तो मैं उमीद करता हूँ कि यह आपको adjective का अर्थ मैंने समझा दिया है अब हम बात करते हैं आगे और आगे समझते हैं हम इसको कि इसके परकारों के बारे में सबसे पहले हम देखते हैं कि adjective और उसके परकार तो देखी बहुत ही simple सी बात सबसे पहला adjective होता है हमारा adjective of quality adjective of quality तो यह जो quality वाला है इसे हम हिंदी में गुण वाचक संग्या कहते हैं जब भी कोई भी शब्द किसी भी संग्या या सर्वनान की अच्छाई या फिर बुराई बताए जैसे मैंने का मैं एक अच्छा टीचर हूँ तो अच्छा मेरी अच्छा ही बता रहा है मैं एक बुरा टीचर हूँ तो अच्छा बुरा ऊचा नीचा लंबा छोटा यह जितने भी शब्द होते हैं यह गुण होते हैं किसी व्यक्ति के तो ऐसी जो शब्द होते हैं विशेश्रण कहलाते हैं और विशेश्रण में कौन से adjective of quality, क्लियर है बहुत ही सिंपल सी बात, दूसरा हमारा है adjective of quantity, जैसे हम मात्रा वाचक विशेश्रण या फिर परिणाम वाचक विशेश्रण भी कहते हैं, जैसे कि sum हो गया, enough हो गया, more हो गया, ये चितने भी शब्द हो quantity कहते हैं, दोस्तों इनको मैं आपको detail में एक एक करके वीडियो बनाऊंगा, बहुत सारे example के माध्यम से समझाऊंगा, अभी मैं आपको थोड़ा सा overview दे रहा हूं, कि adjective क्या होते हैं, और adjective के कितने परकार होते हैं, तो आपको clear सी बात, पहली बात clear हो गई, कि adjective of quality होता है, जो अच्छाई और ब्राई बताती हैं, और एक होता है adjective of quantity, quantity में आप याद रखना कि ये मात्रा बताता है, किसी भी संग्या या फिर किसी भी सर्वनाम की, बहुत ही सिंपल सी बात है, इसके बात होता है हमारा तीसरा adjective of number, जिसे हम संख्या वाचक विशेशन कहते हैं, जैस तो hundred क्या है, एक number है, जो कि संग्या के बारे में क्या बता रहा है, विशेश्त मतलब उसके बारे में कुछ अतरित जानकारी दे रहा है, तो वो कौन सा adjective कहलाएगा, adjective of number कहलाएगा, तो देखिए तीन तो बहुत ही simple है, adjective of quality, adjective of quantity और adjective of number, ये तीन तो बहुत ही जादा simple से है इसके बाद देखिए, चौता हमारा आता है, most important, बहुत ही जादा important है, demonstrative adjective, जिसे हम संकीत वाचक विशेश्वन कहती हैं, जैसे कि this, that, these, those, such, ये हमारे विशेश्च है, जैसे हम बूलते हैं, this boy is my friend, that girl is my girlfriend, तो ये जो this, that, these, those, वर्ड होते हैं, या सच होता है, ये हमारे demonstrative adjective कहलाते हैं, और demonstrative pronoun भी होते हैं, जब मैं इसका वीडियो बनाऊँगा, तो उन दोनों के बीच में आपको difference बहुत अच्छे तरीक से समझाऊँगा, इसके बाद पाच्वा हमारा आता है, distributive adjective, आपने देखा होगा, जब मैंने pronoun पढ़ाया, तो मैंने वहाँ पे distributive pronoun भी पढ़ाया, और distributive adjective भी होता है, तो जब मैं इस पे वीडियो बनाऊँगा, तो इन दोनों के बीच के comparison को भी मैं आप quiz हमने रखूंगा, जो की either, either, neither, each, everyone, none, ये जितने भी होते हैं, हमारे distributive pronoun भी होते हैं, और distributive adjective भी होते हैं, ये उनके इस्तमाल पे निरभर करता है, जो की काफी confusion कर देता है विद्यारतियों के दिमाग में, बट आप बेलकुल बेफिकर रहें, मैं इसका वीडियो जब बनाऊँगा, तो दोनों का comparison करके दिखाऊंगा आपको, छटा हमारा होता है, interrogative adjective, जिसे हम प्रशिन वाचक विशेशनन कहते हैं, और आपने दिखाऊगा तो ये जो तीनों आप देख रहे हों है, demonstrative, distributive, interrogative और possessive, ये हमारे adjectives भी होते हैं और ये ही हमारे pronouns भी होते हैं, अब जो वीडियो बनाऊँगा, उनमें मैं इनके comparison को बहुत अच्छे तरीके से आपको समझाऊँगा, आठवा है हमारा proper adjective, जो कि बहुत ही important है, जिसे हम व देश के नाम पर या किसी व्यक्ति के नाम पर बनते हैं, तो उसे हम proper adjective कहते हैं, इसे भी मैं आपको अच्छे ते किसे detail में समझाऊँगा, इसके बाद आता है हमारा emphatic adjective जब हम किसी करता पर जोल डालते हैं, द्रिनता वाचक मिशेश्वन कहते हैं, तो ये हमारे no total adjective हैं, जिने मैं एक एक करके आपको बहुत अच्छी ते किसे समझाऊँगा, दोस्तो, दोस्तो मेरी आपसे request है कि इस series में जादा से जादा लोगों को जोड़े, ताकि मुझे motivation मिले, और मैं आपके लिए बहुत जल्दी जल्दी वीडियोस मणाऊँ, मिलते हैं अगले वीडियो में जैहिन जै भारत